Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. तो ये हमारा Bsc 3rd semester का पहला वीडियो है जिसे मैं फ्रीली अवेलेबल करा रहा हूँ यूट्यूब पर। ठीक है, मैंने बताया था कि सबसे पहले स्टार्टिंग में अलजेब्रा कराई जाएगी। सो अलजेब्रा के MCQs कराए जा रहे हैं and you can simply buy our course, full course आप बाई कर सकते हो, full MCQ course just at 299। Okay, इसमें आपको काफ़ी सारे MCQs मिलेंगे, more than I think almost 300 से ऊपर MCQs मिलेंगे। सारे के सारे important MCQs होंगे जितने भी होंगे, जो अलग-अलग बुक से ऐड किए गए हैं। ठीक है, अलग-अलग बुक से ऐड किए गए हैं, अलग-अलग सोर्सेज से मिलते हैं या खुद से प्रिपेयर किए जाते हैं, वो सारे आपको M C, MCQs मिलते हैं। क्योंकि, अ, जैसे कि अभी के, अ, you know news में बोला गया था कि ddu के जो एग्ज़ामिनेशन है यूजी का, अंडर ग्रेजुएट, अंडर ग्रेजुएट जो कोर्स है, उसमें मैक्सिमम जितने भी ये सारे के सारे MCQs ही आएंगे, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा MCQ लगाना आपको ज़रूरी है। ठीक है, तो बहुत ही कस्टमाइजेबल आपका एक कोर्स बनाया गया है जिसकी बहुत ही एलिजिबल फ़ीस रखी गई है 299। This is for whole semester. Okay, so चलिए जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है उसका चैप्टर, चैप्टर इंटीजर से रिलेटेड है, Properties of integers. उसमें काफ़ी सारे हम लोग चीज़ें पढ़ेंगे, काफ़ी सारे Tricks समझेंगे। ठीक है, और अगर आपको लगता है कि इस पे बेस्ड आपको कॉन्सेप्ट या Descriptive वीडियो चाहिए जो कि अभी अपलोड नहीं हुई है, if you want that, तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बाकी साथ ही साथ आपको कॉन्सेप्ट बताता चलूँगा कि इसमें क्या होता है, किसमें क्या होता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। So the first question is, देखिए जीसीडी बोल रहा है ऑफ 216 एंड 65 का जीसीडी क्या होगा। तो भैया वो जीसीडी निकालने का बहुत ही सिंपल तरीका होता है। आप इसको क्लास टेंथ की तरह का तरह भी कर सकते हैं कि भाई आप देखो ज़रा थोड़ी देर के लिए 216 को अगर हम ब्रेक करें, बहुत ही सिंपल सा है, तो ऐसे डायरेक्टली हम इसे ब्रेक कर सकते हैं कि ये 6 इंटू 6 इंटू 6 है, है ना। अगर आप इसे ब्रेक करें तो कितने कितने हो गए, 2 पावर 3 निकल के आ गए और 3 पावर भी 3 निकल के आ गए। ऐसे 65 को अगर आप ब्रेक करें तो 5 और 13 यही दो मिलेंगे। तो कुछ कॉमन दिख रहा है आपको क्या? कॉमन सिर्फ अगर देखें एक्स्ट्रा में तो 1 दिख रहा है आपको, तो यही हमारा जीसीडी है। So the answer option is B. ठीक है, ये तरीका हो सकता है। और क्लास टेंथ में एक था यूक्लिड डिवीज़न, यूक्लिड डिवीज़न था, उससे भी कर सकते हैं। क्या करते थे वो भी आपको हम दिखा देते हैं। जो, अ, 216 बड़ा है ना 65 से, so you must divide six, two hundred sixteen by sixty five. कितनी बार में लेके जाएं? I think 3 बार में ले जा सकते हैं, 4 बार में ज़्यादा हो जाएगा। 3 बार में ये हो जाएगा 195। अब जैसे सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा, 1 एंड 2। अब ये जो वैल्यू आती है इससे वापस से इसको डिवाइड किया जाता है, मतलब 21 से आप 65 को डिवाइड करोगे तो कितनी बार में जाएगा, I think 3 बार में जाएगा। तो ये 63 बचा, बचा कितना, 2। अब इस 2 से वापस से 21 को डिवाइड करेंगे कितनी बार में गया, टेन टाइम्स में ट्वेंटी हो गया, बचा वन। अब वन से आप टू को डिवाइड करोगे तो कितनी बार में जाएगा भाई, वन से टू को डिवाइड किया आप तो टू बार में चला जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो जब जैसे जीरो आता है तो जो डिवाइज़र होता है वही हमारा एच सी एफ होता है। तो ये वाला तरीका आपका, इसको यूक्लिड डिवीज़न कहते हैं। और अगर आप वैसे फैक्टराइज कर पा रहे हो तो बड़ी अच्छी बात है, सरल होगा तो फैक्टराइज हो जाएगा, कठिन होगा तो आपको टाइम लगेगा। सो ये तरीका जो होता है वो सब पे लागू हो जाता है जो अभी मैंने बताया, ठीक है। सो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका क्या है, G C D of five ninety five and two fifty two. तो अब दिमाग लगाइए, आपका जैसा मन हो, ब्रेक कैसे करेंगे, जैसे ब्रेक करना हो। देखिए जी सी डी निकालने के लिए वैसे तो एक एक तरीका भी होता है, ये वाला, इसको क्या कहते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। तो फाइव से आपने फाइव से डिवाइड होते हुए दिख रहा है, फाइव वन ज़ा फाइव वन ज़ा फाइव नाइन ज़ा। अब ये ये सेवन से कैंसिल हो रहा है, सेवन वन ज़ा सेवन, फोर नाइन सेवन, सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, अब सेवनटीन से कैंसिल हो गया, तो इसमें फाइव सेवन और सेवनटीन मिला, ठीक है। फिर टू फिफ्टी को अगर आप फिफ्टी टू को करें तो टू से पहले हो रहा है वन टू और सिक्स, फिर देखिए सेवन से हो रहा है क्या, हाँ सेवन से हो रहा है। वैसे तो अभी भी टू से हो रहा था, अभी भी टू से हो रहा था, तो उसे एक बार टू से और कर, और कर लीजिए। तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, अभी थ्री से हो रहा है तो थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, अभी भी थ्री से हो रहा है तो सेवन आ जाएगा, फिर एक बारी सेवन से भी हो जाएगा। तो अब कॉमन देखिए तो केवल एक ऐसा सेवन है जो दोनों में कॉमन है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए। आ रही बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, if P be a prime number and a be any integer not divisible by P, ठीक है, then a power p minus one is congruent to one modulo p. ये क्या होता है, ठीक है। तो बच्चों ये जो आपके सामने इस तरीके का लिखा हुआ है, चाहे ऐसा लिखा हो, चाहे दोनों तरफ ए मल्टीप्लाई कर दो आप। जैसे हमने क्या किया, a power p minus one था ना, हमने ए मल्टीप्लाई किया इधर से लेफ्ट में और ए मल्टीप्लाई किया वन में, और मॉडुलो पी तो लिखा ही है। मॉडुलो पी का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे कि पी से डिवाइड करने के बाद जो अपना रिमाइंडर आता है उसे लिखा जाता है। तो <clears throat> ऐसे में ये लेफ्ट साइड में ए पावर पी बनेगा is congruent to modulo a modulo p. तो ये जो बन रहा है, नई लाइन जो बन रही है आपके सामने, ये भी आपकी क्या है, दोनों एक ही एक ही बात है, दोनों की दोनों Fermat theorem कहलाती हैं। तो दोनों के दोनों आप लिख लीजिए, ये वाली ज़रूर लिख लीजिए और ये तो लिखा ही हुआ है, ठीक है। So the answer option is B, ठीक है, ये गायब हो गया, बी है यहाँ पे, ठीक। तो आंसर ये है। फिर क्या कह रहा है, if P be a prime number then which of the following is Wilson theorem. इनमें से विल्सन थ्योरम कौन सी है, ठीक है। तो विल्सन थ्योरम के लिए याद रखिएगा प्लस वन वाली जो होती है विल्सन थ्योरम है, पी माइनस वन फैक्टोरियल, ठीक है, इसे याद रखिए दिमाग में। आपकी ये वाली जो थ्योरम होती है वो विल्सन थ्योरम है। दोनों को दिमाग में रखिएगा, दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में है, दोनों का अलग अलग। और इसका एक और बताया मैंने क्या, a power p is congruent to a modulo P, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद कह रहे हैं कि अगर लेफ्ट में हम एम ऐड कर दें और ये क्या है मॉडुलो एन लिखा हुआ है, तो भैया ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे वो इसको क्या, ये Fermat theorem का यूज़ है, a power p minus one is congruent to a modulo p. तो हमने क्या किया था, दोनों तरफ ए मल्टीप्लाई किया था, सॉरी ये यहाँ पे वन था, जब आप ए मल्टीप्लाई करोगे तो a power p congruent to modulo a modulo p हो जाएगा, ये तो अलग बात हो गई, ठीक है। अब जब हमने मल्टीप्लाई किया तो भी वो कॉन्ग्रुएंट था, अगर हम कुछ ऐड करेंगे तो भी वो हमारा क्या होगा, जैसे यहाँ पे ए प्लस एम कर दिया तो उधर भी one plus m modulo same चल जाएगा। तो अगर आपने दोनों तरफ ऐड किया है तो आप दोनों तरफ से कैंसिल भी कर सकते हो, एम से एम कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, ए और बी बचेगा, तो ये क्या जाएगा आपका सही आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। तो जो क्योंकि कॉन्ग्रुएंट की बात होती है तो एडिशन भी कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं, जो चीज़ करेंगे दोनों तरफ करेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आगे बढ़ा जाए, ठीक। नेक्स्ट देखिए, the statement every integer can be uniquely expressed as a finite product of prime numbers. कह रहे प्राइम नंबर के मल्टीप्लिकेशन कर करके हम हर एक इंटीजर को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये क्या है, ये किस तरीके की थ्योरम है, तो ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक है, सी है ये option, fundamental theorem of arithmetic इसी को ही बोलते हैं। यूनिकली, इसका स्टेटमेंट दिमाग में रखिएगा, every integer can be uniquely expressed as a finite product of prime numbers, ठीक है, ठीक है भाई, आगे बढ़िए। The relation of are congruence लिखा है, ये आर्गुएंस लग रहा है, कॉन्ग्रुएंस है, ठीक है, कॉन्ग्रुएंस मॉडुलो सेवन, यही कॉन्ग्रुएंसी जो इसकी बात हो रही है, मतलब जो मॉडुलो के साथ लिखा होता है उससे आपको डिवाइड करना होता है और जो रिमाइंडर आता है वही हमारा आंसर होता है, ठीक है। Congruence modulo n in the set of integer Z, Z में अगर ये बात की जाए तो आंसर क्या होना चाहिए, इनमें से कौन सा आंसर होता है, कह रहे कि रिफ्लेक्सिव नहीं होगा, रिफ्लेक्सिव तो होता ही है। रिफ्लेक्सिव मतलब अगर जैसे मान लेते ए बी के कॉन्ग्रुएंट है मॉडुलो पी, ठीक है, ये कॉन्ग्रुएंसी का बिहेवियर है, मान लेते हैं A is congruent to B modulo P. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब बच्चों ये होता है कि अगर हम ए से बी को माइनस कर दें, मतलब दोनों तरफ अगर बी माइनस कर दें तो इधर ए माइनस बी बचेगा, इधर बचेगा ज़ीरो, है ना, ज़ीरो मॉडुलो पी। तो इसका, इस लाइन का मतलब ये होता है बच्चों कि जो ए माइनस बी आया है उसमें अगर हम इस पी से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर क्या आएगा, हमारा जो रिमाइंडर आएगा वो ज़ीरो आएगा। इसका कहने का ये मतलब होता है। तो आप ये समझिए, जब उन्होंने क्लास इलेवेंथ में, इलेवेंथ नहीं ट्वेल्थ में कॉन्ग्रुएंसी का एक इक्विवेलेंस रिलेशन पढ़ा था। इक्विवेलेंस रिलेशन तीन पार्ट में डिवाइडेड था, पहला रिफ्लेक्सिव, दूसरा था सिमेट्रिक है ना, और तीसरा था ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव मतलब खुद का खुद के साथ रिलेशन, सिमेट्रिक का मतलब अगर ए का बी के साथ जो रिलेशन है बी का ए के साथ भी वही रिलेशन होना चाहिए। ट्रांजिटिव मतलब ए का बी के साथ जो रिलेशन है, मान लेते बी का सी के साथ भी वही रिलेशन है, तो हमें प्रूव ये करना होता है कि ए का सी के साथ वही रिलेशन होगा, तो ये है ट्रांजिटिव। अगर तीनों हो जाते थे तभी इक्विवेलेंस रिलेशन होता था, नहीं तो नहीं होता था। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, बोल रहा है रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो आप ये बताओ कोई भी अपने आप के कॉन्ग्रुएंट होता है कि नहीं? बिल्कुल होता है। काहे, आप ज़रा दोनों तरफ ए माइनस करो तो इधर भी जीरो और इधर भी जीरो, तो जीरो तो जीरो के कॉन्ग्रुएंट हमेशा होगा। क्यों? क्योंकि आप एन से डिवाइड करके तो देखो, एन से डिवाइड करो जीरो को, जीरो को एन से डिवाइड करो, रिमाइंडर क्या आएगा? तो जीरो ही आएगा ना, क्योंकि जीरो में कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। तो रिफ्लेक्सिव तो होता है, तो ये आंसर तो गलत हो गया। ठीक, सिमेट्रिक नहीं है। अच्छा सुनिए बात को, बाकी सिमेट्रिक की बात देखिए, अगर मान लेते ए बी के कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है, मॉडुलो एन, तो आप एक बात ही दिमाग दिमाग लगाइए, हम हम एक काम करते हैं, हम दोनों तरफ ए भी घटा दे रहे हैं और बी भी घटा दे रहे हैं, ठीक, इधर भी यही काम करते हैं, ए भी घटा दे रहे हैं और बी भी घटा दे रहे हैं, ठीक है, मॉडुलो पी तो मॉडुलो पी ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ ए से ए कट गया, माइनस बी बचा इधर, और कॉन्ग्रुएंट टू यहाँ पे बी से बी कट गया, माइनस ए हो गया मॉडुलो पी, ठीक है, मॉडुलो वाला ब्रैकेट में लिखा हुआ। अब ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाता है, तो बी देखिए ए के कॉन्ग्रुएंट आ गया, ए बी के कॉन्ग्रुएंट था, बी ए के कॉन्ग्रुएंट आ गया। तो मैंने सिमेट्रिक का मतलब क्या होता है, अगर ए बी के साथ जैसा रिलेशन है वही रिलेशन बी का ए के साथ हो तो भी हमारा क्या होता है, कॉन्ग्रुएंस जो सिमेट्रिक होता है, ठीक है, सिमेट्रिक भी हो गया। ट्रांजिटिव बहुत ही सिंपल होता है, ट्रांजिटिव में ज़्यादा कुछ सोचना नहीं होता है। अगर आप ये अब ये सोचिए ए बी के कॉन्ग्रुएंट है, बी सी के कॉन्ग्रुएंट है, तो बड़ी सिंपल सी बात है ए सी के भी कॉन्ग्रुएंट हो जाता है, क्योंकि मिडिल का काम ये बी हट जाता है। तो जब तीनों ये अप्लाई कर रहा है, अपने ऊपर सेटिस्फाइड कर रहा है, तो ये कैसा रिलेशन है, इक्विवेलेंस रिलेशन है। I hope कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए कह रहे एक्स वन अगर एक सॉल्यूशन है इस इक्वेशन का, और एक्स टू जो है वो एक्स वन के कॉन्ग्रुएंट है। भैया कॉन्ग्रुएंट का मतलब ये होता है जो काम एक्स वन, जो काम दूसरा वाला करेगा वही काम पहला वाला करेगा। तो अगर एक्स वन सोल्यूशन है तो एक्स टू भी क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। So the answer option is first A. Next देखा जाए, कह रहे कि चलो इसको सॉल्व करके बताओ, ठीक, तो इसको सॉल्व करते हैं भाई। तो इस बात को ध्यान से समझिएगा। देखिए अब राइट में फोर, हम फोर को यहाँ पे लाके सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो क्या मतलब निकलेगा, two x plus one minus four congruent to zero और मॉडुलो फाइव। ध्यान से समझिएगा इसको कैसे सॉल्व कर रहा हूँ मैं, ये छोटी छोटी Tricks हैं, ठीक है। अब एक काम करिए, इसको सॉल्व कर लीजिए, तो हो गया two x minus three congruent to zero modulo five. अब अब आपको सिर्फ सिंपल सा सोचना ये है कि x की इन तीनों में से कौन सी वैल्यू हम रखें एक एक करके यहाँ पे, कि उसको फाइव से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर जीरो आए, मतलब पूरी तरीके से डिवाइड हो जाए, कहने का ये मतलब है। तो चलिए टू रख के देखिए, तो टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री वन बचा, और वन को फाइव से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर तो भैया वन ही आएगा, तो ये तो गलत हो गया। थ्री रखो, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस थ्री थ्री बचा, फाइव से डिवाइड करोगे थ्री को तो पहले तो डिवाइड नहीं होगा, जीरो बढ़ जाएगा, तो हमारा जीरो बाहर जाएगा और रिमाइंडर हमारा थ्री बचेगा, तो ये भी बेकार है। अगर वन रख लें तो टू वन ज़ा टू, हाँ टू माइनस थ्री आ गया हमारा माइनस वन। हाँ इसको कैसे समझते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा भाई। तो अगर आपने रखा यहाँ पे टू एक्स माइनस थ्री है कॉन्ग्रुएंट टू जीरो मॉडुलो फाइव, अगर हम यहाँ पे वन रख दें बच्चों, तो जैसे आपने वन रखा तो ये जाएगा टू वन ज़ा two minus three which which becomes minus one. Minus one को आप कैसे करोगे मॉडुलो फाइव, ठीक। तो माइनस वन से देखिए पहले माइनस वन यहाँ पे आप इसको भेज सकते हो, जीरो में चला जाएगा, तो वन तो भैया बच ही रहा है। अब बताओ वन बच रहा है, वन कभी भी जीरो के मॉडल अगर पाँच से डिवाइड करें वन को तो आप यही तो लिखोगे ना, जीरो बार लेके जाओगे जीरो आएगा, रिमाइंडर तो जीरो आया ही नहीं, हमें रिमाइंडर तो जीरो चाहिए था, तो यानी ये भी गलत हो गया। तो यानी ना ये है ना ये है ना ये है, so the answer is no solution, कोई भी सॉल्यूशन इसका नहीं होगा, ठीक। अगर जीरो आ गया होता तो हमारा वही सॉल्यूशन हो जाता। आ रही बात समझ में? बात समझ में आनी चाहिए, नहीं आएगी तो paid group वाले जितने भी लोग हैं या फ्री वाले जितने लोग हैं वो लोग पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। एक्सेस मिलता है जल्दी से आप आ, आपको मेरे तक, आप paid group लेते हैं तो, पेड कोर्स लेते हैं तो। Next, the reciprocal of two modulo five, कह रहा है टू का रेसिप्रोकल चाहिए मॉडुलो फाइव पे, है ना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि हाँ अभी तो बात हुई फिलहाल, कह रहा है कि टू के साथ रेसिप्रोकल क्या है मॉडुलो फाइव के लिए। तो रेसिप्रोकल का मतलब एक तरीके से इन्वर्स होता है बच्चों, और इन्वर्स वो होता है जो किसी किसी चीज़ में ऐड करने पे या मल्टीप्लाई करने पे हमें क्या दे दे, आइडेंटिटी दे दे। तो यार ये बताओ मॉडुलो फाइव है, हमें ये बताओ हम टू में क्या ऐड कर दें कि फाइव से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर हमारा जीरो आ जाए। तो टू में इन तीनों में से देख लीजिए, चारों में से टू में आप सही सीधे सीधे दिख रहा है थ्री, जैसे आप इसमें ऐड करोगे फाइव आएगा, और फाइव मॉडुलो फाइव क्या होता है, फाइव मॉडुलो फाइव हो गया अपना, फाइव से डिवाइड करोगे, फाइव मॉडुलो फाइव को नेक्स्ट लाइन में ये भी लिख सकते हैं जीरो मॉडुलो फाइव, क्यों? क्योंकि फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो आएगा। सो हमारा रेसिप्रोकल का मतलब क्या निकला यहाँ पे, इन्वर्स निकला, ठीक है, एडिटिव इन्वर्स एक तरीके से बोलना चाहिए इनको, ठीक है।
आगे बढ़िए, तो लीनियर कॉन्ग्रुएंस, ये कॉन्ग्रुएंस भाई कॉन्ग्रुएंस की बात कर रहा है, ये जो कॉन्ग्रुएंट ट्रिपल लाइन होती है ना, कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं। Five x congruent to one modulo p has, कह रहे कि इसके कितने सॉल्यूशंस हो सकते हैं। देखिए क्या है, कह रहे कि हाँ सॉल्यूशन कितने होंगे इसके, हैज़ कितने सॉल्यूशन, टू है, यूनिक यानी एक सॉल्यूशन है, नो सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। तो बात को समझिए, सबसे पहले तो ये सोच लीजिए अगर हम x की क्या क्या वैल्यू रखें, तो हम चलिए इंटीग्रल वैल्यू रखने की कोशिश करते हैं। अगर x की जगह वन रखेंगे आप तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव और ये वन आगे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, या, या यूँ समझिए, यूँ समझिए कि आप इसे क्या लिख सकते हैं, five x minus one congruent to zero modulo p. अब आपको ये दिमाग में रखना है जीरो मॉडुलो नाइन, ठीक है, आपको ये दिमाग में रखना है कि आप x की वैल्यू रखते चले जाओ और नाइन से डिवाइड करने के बाद आपका रिमाइंडर जीरो आ जाए। तो ऐसी x की कितनी वैल्यू रख सकते हो, तो चलो x की वैल्यू पहले वन रखते हैं। जैसे आपने वन रखा तो फाइव वन ज़ा फाइव, एक्स की वैल्यू अगर वन रखी तो फाइव वन ज़ा फाइव माइनस वन फोर हो गया, तो फोर तो नाइन से डिवाइड करने में जीरो तो नहीं देगा, तो ये तो गलत हो गया। X is equal to two रखो जरा, तो फाइव टू ज़ा टेन माइनस वन नाइन, तो ये तो नाइन मॉडुलो नाइन हो गया, ये तो सही है, तो तो जीरो आ जाएगा, ठीक है, नाइन कॉन्ग्रुएंट टू जीरो तो होता ही है modulo nine. X is equal to three रखिए तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन माइनस वन बचा कितना फोर्टीन, फोर्टीन नाइन से डिवाइड करेंगे तो भी फाइव आएगा, तो जीरो तो आया नहीं। अच्छा ठीक, उसके बाद आया फाइव, एक्स, ये गलत हो गया, x is equal to four रखिए यहाँ पे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी माइनस वन नाइनटीन, नाइनटीन को नाइन से डिवाइड कीजिए, नाइन टू ज़ा एटीन, वन बचेगा, जीरो तो आया नहीं, ये भी बेकार हो गया। फाइव पुट करिए जरा, फाइव फाइव से twenty five, twenty five minus one twenty four, nine से डिवाइड करिए, नाइन टू ज़ा एटीन और बचा सिक्स, तो ये भी बेकार हो गया। तो इसे कब तक चेक करेंगे, देखिए बहुत सिंपल सी आपको बात बताते हैं, ज़्यादा चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये फाइव, ये नाइन, ये क्या है, रिलेटिवली प्राइम है। जब भी कुछ ऐसा होता है रिलेटिव प्राइम नंबर्स हैं, तो अगर इसमें आप कॉमन लेंगे, एच सी एफ निकालेंगे तो क्या मिलेगा, वन। तो जब भी ऐसा कुछ होता है तो उसका यूनिक सॉल्यूशन होता है। तो जो भी मैंने बताया उस कॉन्सेप्ट को लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।
नेक्स्ट देखिए, बोल रहा है कि लीनियर कॉन्ग्रुएंस है, four x is congruent to one modulo six has, कह रहा है इसके पास कितने सॉल्यूशन होंगे, ठीक है। तो भैया यहीं पे चेक कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं क्या है। देखिए जैसे x की वैल्यू ज़रा रखना शुरू करिए, x की वैल्यू पहले मैंने वन रखी, माइनस वन कर दे रहे हैं, ठीक है, ज़ीरो मॉडुलो सिक्स। तो भैया वो देखिए ज़रा, ये फोर माइनस वन थ्री हो गया, three congruent to zero modulo six. क्या ऐसा कभी सही है? सही हो सकता है x is equal to one पे? कभी नहीं हो सकता। आप सिक्स से थ्री को डिवाइड करोगे जीरो कभी नहीं आएगा, तो ये गड़बड़ हो गया। X is equal to two रख के देखो, अच्छा आप ये सोचो, फोर का मल्टीपल है ना ये, फोर का टेबल पढ़ते चले जाओ ज़रा, फोर टू ज़ा एट, एट में वन आपने कम किया तो आया सेवन, आप सिक्स से डिवाइड करोगे पक्का जीरो नहीं आएगा। फिर थ्री रख, थ्री रखो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व माइनस वन हो गया इलेवन, सिक्स से डिवाइड करो कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा, क्योंकि फोर और सिक्स दोनों के दोनों क्या है, इवन नंबर हैं। और इवन में अगर आप, आप ये सोचो ना, बड़ा सिंपल सी बात ये समझो कि four x minus one congruent to zero modulo six, ये लाइन एकदम ही देखने से ही वैसे ही गलत हो रही है। कैसे? ये इवन है, इवन में एक माइनस करोगे तो ऑड आएगा, ऑड को इवन से डिवाइड करोगे बच्चों कभी जीरो आएगा क्या? कभी नहीं आएगा, आप सोच लो। तो इसका नो सॉल्यूशन होगा, यहीं से समझ लेना। आ रही बात, ऑड ऑड से समझ में आता है, ठीक है, ये बात तो क्लियर है। चलिए ठीक, लेकिन हाँ, इसका उल्टा होता कि आप ऑड से इवन को डिवाइड कर रहे होते तो ये हो सकता था आंसर, इसमें आंसर आ सकते थे, इसमें सॉल्यूशन आ सकते थे, लेकिन इसका उल्टा कभी नहीं होता है जीरो, ध्यान रखिएगा। इसे ट्रिक की तरह लिख लीजिए जो मैंने बात कही, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, सो इसका आंसर ऑप्शन क्या हुआ, नो सॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, if a and n is greater than zero are integers such that a is relatively prime to n, मतलब ए और एन के बीच में एच सी एफ अगर निकाला जाए, H C F between a and n will one, will be one, ठीक है, लिखा भी है फिलहाल, ऐसे भी लिखा जाता है। The Euler's theorem is, Euler theorem क्या होती है भाई, ध्यान से सुनिए। तो इसको जानने से पहले हम लोग कुछ चीज़ें जानते हैं। वैसे आंसर तो ये है, ठीक है, आंसर इसका थ्योरम तो ये है, लेकिन उससे पहले ये जो फाई एन लिखा है ये क्या क्या होता है, इसको इसका मतलब क्या होता है, तो क्या क्या हमें फाइव थर्टीन भी चेक करना है कि क्या आंसर होगा। फाई के देखिए काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, और याद रखिएगा इसी को ही बोलते हैं आइलर, आइलर्स फाई फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। ये जो फाई एन लिखा है ना, इसे आइलर फाई, फाई फंक्शन बोलते हैं। अब ये याद तो रखना ही है कि आइलर थ्योरम ये होती है। बाकी ये फाई एन होता क्या है इसको समझते हैं ज़रा एक नए पेज पे, उसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा। देखिए तो देखिए ये जो आइलर फंक्शन होता है, आइलर्स फंक्शन, जिसे आप फाई करके लिखते हो, वैसे आइलर्स फाई फंक्शन भी लिखा होता है। तो ये क्या होता है, अगर आपको कभी भी फाई लिखा हो और उसके अंदर कोई नंबर एन लिखा हो, तो इसका मतलब होता है कि वो सारे नंबर, दोज इंटीजर्स, नंबर नहीं बोलूँगा, those integers which are, which are relatively prime, relatively prime या रिलेटिव प्राइम लिख दे रहा हूँ शॉर्ट में, relatively prime to n and less than n, less than एन मतलब आपको एक बात ही समझाते हैं, अगर आपको एग्जांपल बोला जाए बच्चों, हो सकता है थोड़े बहुत क्रैकर्स की आवाज़ आ रही होगी, पटाखे वटाखे चला रहे हैं अभी भी, जान रहे हो खुमार नहीं छोटा है बच्चों में कि अभी भी पटाखे चला रहे हैं। फिलहाल अगर मैं आपसे कहूँ ज़रा ये बताओ कि फाइव ऑफ वन निकालना है, तो एन एक नंबर है, यही एन है वन। अब ऐसे नंबर्स बताइए जो वन के साथ, जो इस वाले वन के साथ, ऐसे नंबर बताइए जो वन के साथ हमें एच सी एफ वन दे। तो ऐसा केवल एक ही नंबर है वन के साथ जो एच सी एफ वन देता है वो है वन, इन्हीं का एच सी एफ वन हो सकता है, अदरवाइज़ और किसी का वन होगा ही नहीं। और तो इस काउंटिंग नंबर कितना हुआ, काउंटिंग में सिर्फ एक ही आया, तो यानी ऐसा सिर्फ एक ही नंबर है जो इसके प्राइम, इसके प्राइम रिलेटिवली प्राइम है, ठीक। और एग्जांपल लेते हैं तो सिंपल सा था, और एक एग्जांपल लीजिए, और एग्जांपल में देखिए ले लेते हैं, चलिए कोई दूसरा ले लेते हैं, फाइव ट्वेल्व, फाइव ट्वेल्व। तो अब फाइव ट्वेल्व सोचिए ज़रा, ऐसे कितने नंबर है जो ट्वेल्व के साथ रिलेटिव प्राइम है। तो दिमाग लगाइए, दिमाग में है भाई, आ, पहली बात तो वन होगा, ठीक है, दूसरा टू, टू तो नहीं होगा क्योंकि टू के टेबल में ट्वेल्व आता है, थ्री भी नहीं होगा क्योंकि थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है, दोनों का एच सी एफ थ्री हो जाएगा, फोर भी नहीं होगा, फोर के टेबल में भी ट्वेल्व आता है। और आगे बढ़िए, फाइव पे आता है क्या ट्वेल्व? नहीं, तो फाइव भी होगा इसका रिलेटिव प्राइम। सिक्स में तो आ जाएगा, सिक्स टू ट्वेल्व, सेवन में नहीं आता है, सेवन भी रिलेटिव प्राइम होगा। एट में, एट में तो एट और ट्वेल्व का कॉमन तो टू आएगा, सॉरी फोर आएगा। नाइन में आ जाइए, नाइन में थ्री थ्री कॉमन आ जाएगा नाइन और ट्वेल्व में। टेन में, टेन में भी टू टू कॉमन आ जाएगा, टेन और ट्वेल्व में टू कॉमन आ जाएगा, इलेवन में कुछ भी कॉमन नहीं आएगा। और लेस देन चाहिए होता है भाई, ट्वेल्व की बात करनी ही नहीं है। तो देखिए चार ऑप्शन आ गए ना, वन फाइव सेवन और इलेवन, तो इसके आंसर, इसका आंसर कितना आ गया, फोर। आई बात समझ में कि आइलर फंक्शन होता क्या है, मेरी बात क्लियर हो गई। अब ये बताइए, इतना हम लोग सोचने बैठेंगे कि कौन कौन सा, अब ये तो फाइव ट्वेल्व तो छोटी सी वैल्यू हो गई है ना, इतना हम लोग सो, सोचने तो बैठेंगे नहीं कि भैया कौन कौन सा इसके साथ एच सी एफ वन देगा, रिलेटिवली प्राइम हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है, फाइल आइलर फाइव फंक्शन की कंसिक्वेंस यानी रिजल्ट होते हैं, मैं आपको वो बताता हूँ, उसे भी स्क्रीनशॉट में आप लोग ले लेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं वो कौन से हैं। तो भैया सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है, अगर मान लेते हैं फाइव के अंदर कोई ऐसा नंबर लिखा है जो प्राइम नंबर है, तो उससे रिलेटिवली प्राइम होने वाले p minus one one number होंगे। एग्जाम्पल के तौर पर अगर समझा जाए इसको, तो अगर आपसे कहा जाए भैया हो ज़रा फाइव थर्टीन निकालो, जो कि हमारा अगला क्वेश्चन है MCQ का, तो थर्टीन क्या है, प्राइम है, तो इससे रिलेटिव प्राइम कितने होंगे, वन से लेके ट्वेल्व तक सब होंगे, तो यानी इसके कितने होंगे, थर्टीन माइनस वन ट्वेल्व। सोच के देख लीजिए, क्या वन थर्टीन के साथ प्राइम है रिलेटिवली? यस। टू है, यस। थ्री है, यस। फोर है, यस। फाइव है, यस। सारे के सारे नंबर जो हैं थर्टीन से कम वाले सब के सब रिलेटिव प्राइम है।
तो क्लियर हो गई बात, यहाँ अगर फाइव के अंदर प्राइम नंबर है तो हमारा क्या आएगा, पी माइनस वन होगा। सेकेंड पॉइंट क्या है, सेकेंड पॉइंट समझते हैं। ओके, सेकंड, अगर हमारे फाइव के अंदर दो नंबर हैं, दो नंबर का मल्टीपल है, जैसे पी इंटू क्यू, तो ये दोनों के अलग अलग फाइव के मल्टीप्लिकेशन के बराबर हो जाता है। जैसे जैसे और ये कब होता है, ये तब होता है बच्चों जब इन दोनों का जीसीडी, मतलब ये जो दोनों नंबर अंदर लिखे हैं इनका GCD of P comma Q कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। या यूँ कह लो कि जो ये पी और क्यू है वो आपस में रिलेटिव प्राइम होगा, तभी आप इसे अलग अलग कर पाओगे। बात समझ में आई। थर्ड पॉइंट देखिए, ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या अगर बाई चांस आपने फाइव के अंदर सम प्राइम की पावर कोई नंबर ले लिया, लेट से एन आ गया, पी की पावर एन बना लिया आपने, तो इसका आइलर फाइव फंक्शन क्या होता है, पी की पावर एन माइनस पी की पावर एन माइनस वन, तब उसके आंसर ये आएगा। आ रही बात समझ में? ठीक, आई थिंक ये इनफ है, इतने में हमारे सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट हो जाएंगे, या फिर जो कि कुछ एक्स्ट्रा आएगा तो बता दीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए वापस से चलते हैं हम लोग MCQ पे। तो इसकी बात हो रही थी आइलर थ्योरम क्या होता है, तो a power five n is equal to one modulo n. याद रखिएगा, तीन थ्योरम बताई, विल्सन बताई, ठीक है, उसके बाद बताई हमने फॉर्मेट बताई, और ये हमारी आइलर्स थ्योरम हो गई। फाइव थर्टीन की वैल्यू अभी जस्ट मैंने बताई है कितनी है, क्योंकि ये प्राइम नंबर है तो प्राइम से एक कम, तेरह में से एक कम, तो इसका आंसर कितना आएगा, बारह आंसर। कह रहे पी और p plus two are both prime, दोनों के दोनों प्राइम है, देन तब क्या होना चाहिए, five of p plus two five p plus two होगा। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, मतलब पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। क्या है देखो, अगर p और p प्लस टू मतलब कोई प्राइम नंबर में दो ऐड करने के बाद भी अगर दोनों प्राइम कह रहा है, दोनों प्राइम होना चाहिए, तो ऐसे पेयर कौन कौन से हैं, देखिए तीन के साथ पाँच का पेयर, पाँच के साथ सात का पेयर, दो दो ऐड करने पे, नौ के साथ ग्यारह का, नहीं नौ तो होता ही नहीं सॉरी, फिर ग्यारह के साथ तेरह का पेयर, ऐसे और भी बन सकते होंगे, ज़रा किसी एक को भी चेक कर लो आप, ठीक है। तो उसने बोला है कि अगर आप पी प्लस टू वाले का फाइव निकालोगे, मतलब इसका फाइव निकालते हो, चलो निकालो, फाइव तेरह आपने अभी निकाला था थोड़ी देर पहले, कितना आएगा, प्राइम नंबर है तो एक कम कर दीजिए, बारह आएगा। और इसका फाइव निकालिए पी वाले का, तो फाइव ग्यारह कितना होगा, एक कम यानी दस आएगा, ठीक। तो क्या दोनों में अगर इक्वलिटी हम बनाना चाहें तो दो ऐड करने पे हो जाएगी इक्वलिटी? हाँ बिल्कुल हो जाएगी। केवल इसी में लागू होगा क्या? नहीं, सब में लागू होगा। देखिए इसका कितना निकलेगा फाइव, इसका निकलेगा टू, इसका फाइव कितना निकलेगा फोर, दो ऐड कर दीजिए, इसका फाइव कितना निकलेगा एक कम चार, इसका फाइव कितना निकलेगा सिक्स, तो चार से छः आने में दो ऐड करना पड़ेगा, तो आपका आंसर क्या हो गया? ये बिल्कुल परफेक्ट है, आपको याद रखना चाहिए ये चीज़, ठीक है। ओके आगे बढ़ जाइए।
और देखिए क्या बोले पी प्राइम है तो इनमें से कौन सा सही है, फाइव पी पावर के, पी पावर के वाला मतलब प्राइम की पावर के है, उसका फाइव निकालते तो बच्चों अभी थोड़ी देर पहले बताया कि वो क्या होता है, पी की पावर के माइनस पी की पावर के माइनस वन, यानी ये चौथा वाला आंसर आपको दिख रहा है, ठीक है। This is the answer. अगर आपको प्राइम की पावर के निकले, प्राइम की पावर को एक नंबर निकले, तो उसमें अगर आप फाइव आइलर फाइव फंक्शन निकालते हो तो वो क्या निकलता है, P power K minus P power K minus one, ठीक है। क्या है फॉर विच वैल्यू एन, क्या है एन की कौन सी वैल्यू लें कि फाइव एन जो हो फाइव एन प्लस वन के और फाइव एन प्लस टू के तीनों बराबर हों, ऐसा कौन सा है वैल्यू भाई। देखिए क्वेश्चन है, आ, बोला कि अगर हम कोई इन चारों में से कोई नंबर लें, उसमें एक ऐड करें उसका फाइव निकालें, उसमें दो ऐड करें फिर फाइव निकालें, तो तीनों सेम आते हैं। तो चलिए पहले फैक्टर आपको करके दिखाते हैं। फाइव वन एट टू का, फाइव वन एट टू का आप ज़रा ब्रेक करिए, टू से तो हो रहा है फिलहाल, फाइव वन एट टू, तो टू से कितनी बार में जाएगा भाई, कर लो ज़रा, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू नाइन ज़ा एटीन और टू वन ज़ा टू। तो अगर आप देख, अब ये किसी से कैंसिल हो रहा है क्या, <clears throat> दिमाग लगाइए। तो देखिए भाई ऐसे हम लोग करेंगे भाई, फैक्टर किया तो two into two five nine one, वैसे टू फाइव नाइन वन एक प्राइम नंबर है। ऐसे ही आप इसको ब्रेक करेंगे, ये इस पर तो हो ही नहीं पाएगा फाइव, ये तो ये तो देखते ही अभी आप सोच लेंगे, फाइव में वन ऐड कीजिए सिक्स हो जाएगा, फिर फाइव में टू ऐड कीजिए सेवन, तो तीनों के अलग अलग आंसर आ रहे होंगे, ठीक है। तो इसे आप ब्रेक करेंगे तो टू समथिंग के साथ ये भी ब्रेक हो जाएगा, ये भी हमारा प्राइम बन जाएगा, ऐसे ये भी कुछ बनेगा ही। तो वैसे आप चेक करेंगे सबको कि एक बार ये वन ऐड करेंगे तब निकालेंगे आइलर फाइव फंक्शन। अगर ये प्राइम है तो इसका आंसर वैसे क्या होना चाहिए था, जैसे ये था, अभी आपने इसको ब्रेक किया तो two into two five nine one आया ना, तो आपको पता है दोनों रिलेटिव प्राइम है एक दूसरे के, टू और ये कोई लेना देना नहीं है, तो इनका जो फाइव होगा वो उनके प्रोडक्ट के बराबर होगा, five of two five nine one, है ना। और आपको पता है कि ये दोनों अगर प्राइम है तो फाइव टू का एक कम कर दीजिए तो इसका वन निकल के आ गया, और into five two five nine one का हो जाएगा टू फाइव नाइन जीरो। तो टोटल इसमें कितने आ गए, आइलर फाइव कितना आ गया, दो हज़ार पाँच सौ नब्बे, ये आ गया। अब इसमें एक ऐड कीजिए, एक ऐड करेंगे पूरे नंबर में, तो पूरे नंबर में एक ऐड करेंगे तो फाइव वन एट थ्री बन जाएगा, ठीक। इसे आप फैक्टराइज करेंगे, ठीक, ऐसे इसका फाइव निकालिएगा, ठीक। तो ये पक्का उसके बराबर नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ अब ये सारी चीज़ें आप करने में आपको टाइम लगेगा। तो ये एक ही ऐसा क्वेश्चन है जिसका आपको दिमाग लगाना है या दिमाग में रखना है। फाइव वन एट सिक्स का ही आंसर आता है ये, ठीक है। क्रॉस चेक एक बारी ज़रूर करिएगा, मुझे टेलीग्राम पे इसका आंसर आप लोग करके भेजेंगे। करने का तरीका मैंने बता दिया, कैसे ऐड करके फिर से निकालना है, पहले फैक्टराइज करना है, अगर दो पार्ट में डिवाइड हो जाए तो अच्छी बात है, अगर वो प्राइम नंबर है तो आप जानते हो उसमें से एक कम होता है, ठीक है। अच्छा फिलहाल ऐसे क्वेश्चन आते नहीं हैं MCQ में, कोई बात नहीं है, देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, एटीन है क्या, number of prime numbers are, number of prime numbers are, तो भैया कितने होते हैं, इनफाइनाइट होंगे, ढेर सारे होते हैं, और क्या निकालते चलिए, कई सारे इनफाइनाइट नंबर्स इनफाइनाइट होते हैं, ठीक है। द ये क्या रिलेशन लिखा है बच्चों, ये रिलेशन है, okay, R E L A T I O N, ठीक है। Relation of divisibility on a set Z, divisibility का जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, क्या होता है, इक्विवेलेंस, सॉरी इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। स्पेलिंग थोड़ी सी इसमें गलतियां हैं तो अब थोड़ा सा संभाल लीजिएगा। इक्विवेलेंस में एल के बाद ई होता है, ठीक है, रिलेशन में जी नहीं ए होता है, ठीक। कह रहे कि अगर डिविजिबिलिटी है, लेट से टू सिक्स को डिवाइड करता है, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, तो क्या सिक्स टू को डिवाइड करेगा? नहीं, कभी हो ही नहीं सकता। ये क्या होता है, सिमेट्रिक नहीं है, नॉन सिमेट्रिक, सिमेट्रिक तो नहीं है, ठीक। रिफ्लेक्सिव मतलब सेल्फ, क्या टू खुद को डिवाइड करता है? हाँ एकदम सही बात है, रिफ्लेक्सिव तो है, सिमेट्रिक तो नहीं है। और, और देखिए सिमेट्रिक जब नहीं होगा तो इक्विवेलेंस तो हो ही नहीं सकता। तो इनमें से आंसर कौन सा हुआ? एक ही चीज़ सपोर्ट कर रहा है, है ना, वो है हमारा रिफ्लेक्सिव। सो आंसर हमारा क्या हो गया, रिफ्लेक्सिव। ठीक है बात, ठीक, आगे बढ़ते हैं। देखिए any two non zero integers a and b have greatest common divisor d, ठीक है भाई। तो given by d is equal to M A plus N B, ये एक बहुत ही फेवरेट सा फॉर्म है जिसमें अगर हमारे ए और बी अगर नॉन ज़ीरो हैं, साथ ही साथ एम और एन की बात की गई है, तो ये एक थ्योरम होती है जिसे हम लोग यूक्लिडियन एल्गोरिदम बोलते हैं, ठीक है। थ्योरम को अगर हम लाइन वाइज लिखते हैं, एल्गोरिदम का मतलब होता है बच्चों किसी चीज़ को लाइन से चलना। जैसे आपसे कहा जाए कि आप किसी प्रोजेक्ट को बनाते हो तो प्रोजेक्ट बनाने से पहले आप क्या-क्या करते हो, तो फर्स्ट पेज आप उसकी कि क्या-क्या आपको उसमें ज़रूरत है, हेडिंग्स लाइक, है ना, कंटेंट बनाते हो, फिर कंटेंट में कुछ हेडिंग्स होती हैं लाइक पेज नंबर, है ना, चैप्टर, और फिर उसके बाद और भी चीज़ें लिखते हो, साइन ऑफ अ टीचर, तो ये सब लाइनिंग से होती है चीज़ें। तो वो एक एल्गोरिदम होती है जिसको आप फॉलो करते हो, ठीक है, टीचर भी आपको बताता है। फिलहाल नेक्स्ट क्या है, if a is any integer and b is a positive integer then there exist two unique integers, दो ऐसे यूनिक इंटीजर मिलेंगे क्यू और आर जो हम ये लिख पाएंगे। वैसे अगर आप सही से देखें अगर आप, तो ये क्या है पता है, ये वही है, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, ये वही है, है ना। तो इस इसका नाम क्या है, इसे यूक्लिडियन लेमा बोलते हैं, ठीक है, एल्गोरिदम नहीं लेमा।
लेमा से एल्गोरिदम बनता है, लेकिन ये एक लाइन है, कई सारी लाइनें जब होती हैं तो एल्गोरिदम बनता है। वैसे स्पेलिंग ही गलत लिखी है, अजीब सी लिखी है। वैसे यूक्लिडियन लिखना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी यूक्लिड लिखना चाहते हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि आपको स्पेलिंग सही याद हो। लेमिना लिखा हुआ है, लेमा होता है L E double M A, ठीक है, थ्योरम का छोटा सा पार्ट होता है, उसे लेमा बोलते हैं। Number of positive integers relatively prime to five sorry hundred, तो ये क्या है भैया, रिलेटिवली प्राइम, ये जो लिखा हुआ है वो वो डेफिनेशन है किसकी, यहाँ से number of positive integer relatively prime, ये है फाई की डेफिनेशन है, आइलर फाई की डेफिनेशन है। तो फाइव हंड्रेड फाइंड आउट करना आपको फाइव हंड्रेड, तो देखिए बड़ा सिंपल सा तरीका है, आपको बताते हैं, शायद इसमें आपको ये बताया गया है ना, हाँ शायद बताया गया, देखते हैं। देखिए तो फाइव हंड्रेड कैसे निकालेंगे आप, कैलकुलेट कैसे करेंगे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। पहले आप हंड्रेड को ब्रेक कर लीजिए, तो हंड्रेड क्या आएगा भाई, हंड्रेड होता है टेन टेन ज़ा हंड्रेड, और एक टेन को तोड़ोगे टू टू आएगा, टू टू ज़ा फोर और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये होगा पूरा पूरा का पूरा, ठीक है। जब ऐसा हो, और जब भी ऐसा कुछ होता है कि दो प्राइम नंबर्स की पावर्स में होता है, दोनों का अलग अलग हम लोग आइलर फाइव निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि प्राइम है ना, एक दूसरे से रिलेटिव प्राइम है, तो आप अलग अलग भी कर सकते हो। कैसे? ये फोर है और ये ट्वेंटी फाइव है, फोर और ट्वेंटी फाइव कैसे है, रिलेटिवली प्राइम है ना, यानी फोर और ट्वेंटी फाइव का अगर जी सी डी लिखना चाहें, एक सेकंड थोड़ा सा खिंच-पिच हो जाएगा, तो आप लोग लिखो कैसे। यहाँ पे आप ब्रैकेट में लिख सकते हो because four comma twenty five जो है उसका जो जी सी डी आएगा वो वन आएगा, इसलिए हमने क्या किया, इसको अलग अलग कर लिया। अब अभी हमने बताया थोड़ी देर पहले कि जब हम आइलर फाइव पढ़ा रहे थे इसी वीडियो में, तो ये प्राइम की पावर एन है ना, प्राइम की पावर क्या है, प्राइम की पावर सम पावर में कुछ लिखा हुआ है, ये भी प्राइम की पावर है कुछ, तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसका हमारा आंसर होता है कि प्राइम की पावर सेम माइनस प्राइम की पावर एक कम, ठीक, इंटू प्राइम की पावर सेम माइनस प्राइम की पावर एक कम। अब आपको सॉल्व करना आता होगा, सॉल्व करिए ज़रा, सॉल्व करेंगे तो बच्चों क्या आएगा, देखिए ये बनेगा, ये वाला अपना बनेगा two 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 power two four होगा, four minus two is two, two मिला, two into five power two हो गया ट्वेंटी फाइव, और five power two minus five, twenty five minus five हो गया ट्वेंटी, सो आंसर कितना आया फोर्टी। आई बस समझ में कैसे फाइंड आउट करना है, ये भी याद रखिएगा, ये भी एक छोटा स्पेशल सा पॉइंट था, ठीक। फोर्टी हो गया। आइलर फाइव का क्वेश्चन एक ज़रूर आएगा एग्जामिनेशन में, लिख के ले लीजिए। चलिए देखते हैं, तो इसका आंसर कितना आया फोर्टी, इजंट इट, ठीक। If two integers a and b are relatively prime, ठीक है, यानी उनके बीच में जी सी डी वन आएगा, तो आप देखिए अगर ये दोनों रिलेटिवली प्राइम है तो एक दूसरे को डिवाइड तो कर नहीं पाएंगे, क्योंकि इनके बीच में एच सी एफ ही वन है। तो और ये कह रहा है कि ए अगर बी सी के मल्टीपल को डिवाइड कर रहा है, तो आप खुद सोचिए ए बी को तो डिवाइड कर नहीं सकता, तो ए सी को ही डिवाइड कर रहा होगा, तभी ये बात हो रही होगी। तो आंसर कौन सा ऑप्शन है, बी वाला 2021, फाइव ऑफ 2021 भी आ सकता है पेपर में। आपका ईयर कौन सा चल रहा है 2023, ये भी आ सकता है, तो ये आपको आना चाहिए। 2021 को पहले ब्रेक कर लीजिए, कर लिया जाए। 2021 को ब्रेक करिए भाई, क्या ब्रेक हो रहा है? 2 से तो होगा नहीं, इवन नंबर किसी से नहीं होगा। चलो ऑड से देख लेते हैं, 3 से देखते हैं, थ्री सिक्स एटीन, टू बचा, थ्री सेवन नहीं, थ्री से भी नहीं जा रहा भाई, नहीं जा रहा। ऑप्शन ज़रा देखते हैं, ऑप्शन से एक थोड़ा सा आइडिया लगे। तो भाई आंसर तो थोड़ा अलग आ रहा है, तो थो-, अ, मुझे लगा शायद 2021 प्राइम होगा, लेकिन प्राइम नहीं है। देखिए और चेक करते हैं, अगर हम लोग अगर पूरा चेक करें 3 से, 4 से, 5 से, 4 से तो नहीं फिलहाल, 3 5 7 सबसे किसी से कैंसिल नहीं हो रहा। अगर देखा जाए तो ये 2000 के करीब आ रहा है, तो 2000 की जो काउंटिंग है वो 40 के आसपास अगर देखा जाए, 40 into you know, forty into forty type करें तो ये 1600 आता है, यानी 40 से ज़्यादा का मल्टीपल हम लोग को सोचना पड़ेगा। और अगर 40 से आगे बढ़ें क्योंकि तो 1600 आ रहा है। अगर आप 45, 45 सोचो तो 45 का जो स्क्वायर होता है वो बड़ा सिंपल होता है, एक ऐड कीजिए 4 में 5 हो गया, 5 4 ज़ा 20 और 25 तो 2025 आ जाएगा, उसकी ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब एक कम होना चाहिए, ठीक है। और लाना अपने को लास्ट में क्या है, 1। तो 1 लाने के तरीके अगर फ-, आ, 4 से 40 से आगे बढ़े तो 41, और, और एक और तरीका है, अ, 47, ठीक, सेवन वन ज़ा सेवन, क्योंकि मल्टीप्लाई होगा तो ये, तो ये दोनों ही फैक्टर इसके निकल के आएंगे। थोड़ा सा लगभग में अगर हम सोचें तो इस तरीके से निकल जाता है। आप, आप डिवाइड करके देखिएगा तो 41 से ये डिवाइड हो रहा है और 47 से भी ये डिवाइड हो रहा है। मल्टीप्लाई कर लीजिए अगर आपका मन है तो, तो करके देख लीजिएगा, 41 से सीधे 41 से डिवाइड हो रहा है, समझ लीजिए, उसके पहले किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं हो रहा है। अरे बात समझ में? अच्छा ठीक। अब 41 और 47, 2021 की वैल्यू आई 41 और इंटू 47, और ये दोनों आपस में कैसे हैं, रिलेटिवली प्राइम है। तो फाइव अगर जैसे निकालोगे आप लोग तो दोनों का अलग अलग फाइव निकालना पड़ेगा भाई और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है कि नहीं। तो क्या हो जाएगा ये 541 इंटू 547, दोनों प्राइम, आपको पता है प्राइम का जो आंसर होता है वो क्या होता है, एक कम। 41 का हो गया 40, ओ I am sorry ये 41 से नहीं जा रहा है, 43 से जा रहा है, I am so sorry for that. 43 और 47 एक बार मल्टीप्लाई करके दिखा देता हूँ आपको। सेवन थ्री ज़ा twenty one, seven four twenty eight and thirty, एकदम बच्चों की तरह। ये हो गया आपका 12 और 16 17 1 टू और ये twenty two twenty twenty one, ठीक है। सो ये किसके इक्वल है, फोर्टी थ्री और फोर्टी सेवन के। तो फाइव ऑफ फोर्टी थ्री कितना होगा बच्चों और फाइव ऑफ फोर्टी सेवन कितना होगा, आपको पता होना चाहिए। ये हो गया फोर्टी टू एक कम और ये फोर्टी सिक्स एक कम, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। तो ऐसा कौन सा आंसर जिसमें लास्ट में टू आ रहा है, ये वाला answer. So answer is nineteen thirty two, याद रखिएगा इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट देखिए, the number of associates of any integer a are. Associates कौन कौन से होते हैं, कितने होते हैं उसके एसोसिएट्स किसी भी नंबर के। अगर हम एसोसिएट के बारे में बात करें तो कितने निकल के आएंगे, तो देखिए एसोसिएट्स उसके भाई दो होते हैं, ऐसे जो खुद को डिवाइड करे और मतलब खुद को तो डिवाइड करेगा और एक वन भी उसको डिवाइड करेगा, तो दो एसोसिएट निकल के आ जाते हैं हमारे सामने। So the answer is two. एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जो प्राइम डिवाइजर्स होते हैं, जैसे प्राइम नंबर है उसके डिवाइजर क्या क्या होते हैं, सेल्फ और वन, तो जो डिवाइजर्स होते हैं वही उसके एसोसिएट्स होते हैं। जीसीडी ऑफ 143 और 481, ये आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, ये आप करेंगे, this is this must be done by you, ठीक है, ये आपको करना है डी आई वाई। मुझे बताइएगा क्या आंसर आया। The number of congruent लिखा है, congruent solution of the congruence equation 35x congruent to 14 modulo 21। तो भैया वही करने का तरीका है, 35x माइनस फोर्टीन कर दीजिए, कॉन्ग्रुएंट टू 0 मॉडुलो 21, ठीक। अब आप सोचिए कि 35 के साथ क्या रखें या कि, कितने आंसर रखे जा सकते हैं जिससे कि 21 से डिवाइड किया जाए और आंसर हमारा 0 मिल जाए, ठीक है। तो आप शुरू कर लीजिए ना, थोड़ा सा शुरू कर लीजिए, दिमाग लगा लीजिए, है ना। देखिए वन जैसे रखेंगे थर्टी फाइव आ गया, थर्टी फाइव में फोर्टीन जैसे आप माइनस करोगे तो तुरंत ट्वेंटी वन आ जाएगा, यानी x is equal to twenty one वाला तो सही है। टू रखो, थर्टी फाइव टू ज़ा सेवेंटी, सेवेंटी में फोर्टीन गया तो कितना बचा, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स आया ना पक्का, हम्म हाँ सही है। फिफ्टी सिक्स ट्वेंटी वन से अगर डिवाइड करें तो जा ही नहीं रहा है, मतलब रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आएगा, तो ये तो गलत हो गया। एक्स इक्वल टू थ्री ली जाए, अगर थ्री लिया जाए अगर बच्चों, तो थ्री पे क्या होगा, थ्री पे हो गया वन हंड्रेड आपका फाइव, वन हंड्रेड फाइव में आपने ये डिवाइड किया तो नाइन्टी वन हो गया, तो ये भी सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो भैया वो ऐसे अगर आप ढूंढने चले तो दस मिनट खा जाएगा। तो हम किस लिए बैठे हैं, वाई I am here. तो समझो बात को ध्यान से सुनना कि अगर कभी भी आपको इसमें कुछ कॉमन दिख रहा है, इसमें इसमें हुँ? कुछ दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, सेवन से सब डिवाइड हो रहे हैं, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। आई बात समझ में, यही हमारा आंसर है।
ठीक है, ट्रिक अच्छी लगी हो तो ताली ठोक देना कमेंट में, ठीक ना। Okay, the linear congruence equation a x plus a x is congruent to b modulus n has a solution if. क्या इसमें सॉल्यूशन तब होगा बच्चों जब क्या होना चाहिए, इनमें से कौन सा होना चाहिए। देखिए वैसे मैंने बताया हुआ है आपको, आपको बताया हुआ है मैंने, क्या बताया हुआ है मैंने बताइए। तो देखिए इसके लिए मैंने एक एग्जांपल लिख रखा है बच्चों, देखो यहाँ पे थ्री एक्स लिख दिया है कॉन्ग्रुएंट टू मॉडुलो फाइव, चलो ठीक है मैंने लिख तो दिया है। अच्छा इस वाले में मैंने क्या बताया ट्रिक कि थर्टी फाइव और ट्वेंटी वन का जीसीडी कितना निकल गया, थर्टी फाइव और ट्वेंटी वन का जीसीडी दिमाग में रखिएगा, ठीक है। इसका एच सी एफ कितना निकला सेवन, इस वजह से हमारे कितने सॉल्यूशन निकले सेवन। आई बस समझ में, इसको दिमाग में रख लीजिएगा, लिख लीजिएगा। अब नीचे वाला जो क्वेश्चन है उसके लिए हमने एक छोटा सा एग्जांपल ले लिया, थ्री ले लिया, टू ले लिया, फाइव ले लिया, एक्स लिख लिया। अब देखिए अगर आप थ्री और फाइव की बात करें तो उनका जीसीडी कितना है, जीसीडी है वन, है ना, और वन क्या टू को डिवाइड करेगा? हाँ बिल्कुल डिवाइड करेगा। तो क्या इसका सॉल्यूशन निकल के आएगा? नहीं निकलेगा, बिल्कुल भी सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। अगर जीसीडी इसको डिवाइड कर रहा है तो सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। है एक्स की वैल्यू ज़रा रखो अपने मन से, आप एक्स की वैल्यू आपने रखी वन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री में से टू आपने माइनस किया और आया वन, फाइव से डिवाइड करोगे तो जीरो का मॉडुलो तो आएगा नहीं। तो बात समझ में आ रही, यानी ये चीज़ इसको डिवाइड नहीं करना चाहिए, तभी वो सॉल्यूशन देगा, अदरवाइज सॉल्यूशन कभी नहीं देगा। इसे इसे लिख लेना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन भी आगे कई सारे MCQs या कई सारे न्यूमेरिकल इससे बन सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है, if a is any integer and b is a positive integer then there exist two unique integer q and r such that, अरे ये दिया हुआ भैया, इसमें रिमाइंडर क्या होता है भैया, रिमाइंडर जो होता है वो ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा होता है और किससे कम होता है, डिवाइज़र से, डिवाइज़र से कम होना चाहिए। अरे भैया बड़ी सिंपल सी बात है ये। तो आंसर क्या है आपका, ये ज़ीरो के बराबर। कभी भी रिमाइंडर डिवाइज़र से कम या ज़ीरो तक आ सकता है, एक एक कम करते हुए, ठीक है। आइलर फाइव अगर पी प्राइम है तो एक कम होता है, पता है आपको। Two integer a and b are said to be relatively prime तब जब उनके बीच का जी सी डी वन हो। फाइव पावर टेन और three power ten is divisible by, देखिए बहुत अच्छे से फर्मेट थ्योरम है ये। कैसे फर्मेट ने बताया था कि अगर आप कोई भी आ, कोई भी नंबर है उसकी पावर प्राइम माइनस वन करते हो तो वो कॉन्ग्रुएंट टू हो जाता है वन के मॉडुलो पी के साथ, ठीक। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें फाइव पावर टेन, तो फाइव पावर टेन को क्या आप five power eleven minus one लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। थ्री की पावर टेन को इलेवन माइनस वन लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। आई बात समझ में? एकदम सही बात है। यहाँ ए और पी का जी सी डी वन होना चाहिए, ये तो चीज़ तो क्लियर है, फर्मेट थ्योरम ने बोला है, फर्मेट ने, है ना।
तो आई थिंक आपको आंसर क्लियर होगा कि हो गया कि होगा कि दोनों का जो कुछ भी पावर है बस उसके पावर में देख लीजिए प्राइम माइनस वन हो सकता है क्या, तो उसी प्राइम से डिविजिबल होगा, तो यानी आंसर नंबर फर्स्ट यानी इलेवन आंसर इसका हो जाएगा। क्या डी अगर डी अगर रिप्रेजेंट करता है किसी चीज़ का एच सी एफ, तो हमारा आंसर इनमें से कौन सा होना चाहिए कि ए डी और बी डी भी वन ही आएगा। ये ए में डी से डिवाइड करे, बी में डी से डिवाइड करे तो भी वन आएगा, है ना। अच्छा, बड़ी सिंपल सी बात है। अगर थोड़ी देर के लिए आप ये समझिए टू और सिक्स का हमने आपसे कहा चलो भैया जी सी डी निकालो, कितना आएगा, टू आएगा। अब दोनों में टू से डिवाइड करो, सिक्स में भी और टू में, वन और ये थ्री। जरा अब बताइए जी सी डी निकाल के देखिए कितना आएगा, वन आएगा डिवाइड करने का, तो यानी ये वाला आंसर सही है। अरे बात समझ में, ठीक, ये हमेशा से सही होता है। ये आपको निकालना है, ये क्या फाइव हंड्रेड थ्री इज़ क्या है, ये आपको बताना है कि क्या हो सकता है। फाइव हंड्रेड थ्री क्या हो सकता है, कंपोजिट है, प्राइम है, डिविजिबल बाय सेवन है, क्या सेवन से डिविजिबल है? नहीं, ये तो गलत, सीधे सीधे सेवन सेवन फोर्टी नाइन, वन थ्री थर्टीन बचा, नहीं कैंसिल हो रहा है। नन ऑफ दिस सोचने से पहले आप दो चीज़ें सोच लीजिए, इन दोनों को सोच लिया जाए। देखिए प्राइम सोचने के लिए बड़ी अच्छी सी बात ये होती है कि रूट से बाहर नहीं आएगा, अगर इसका रूट बाहर नहीं भेजता इसको तो प्राइम ही होगा, है ना। क्यों? क्योंकि जितने भी प्राइम नंबर्स होते हैं वो रूट से बाहर नहीं आते हैं, या यूँ कह लो कि उनका स्क्वायर रूट एक होल नंबर नहीं होता। तो आप इसे सोच के देख लीजिए, तोड़ के देख लीजिए, ये टूट रहा है क्या? नहीं, ये टूटेगा ही नहीं, ये एक प्राइम नंबर है, एक बार तोड़ के देख तोड़ के देख लीजिएगा। ठीक, कैसे दिमाग लगाएंगे? Five hundred three, five hundred three किसके पास में भाई? ट्वेंटी का स्क्वायर करें तो वो फोर हंड्रेड आता है। ठीक, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर करें तो कितना का, ट्वेंटी फोर प्लस फोर हो गया ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट टू हो गया फाइव सिक्स, नहीं तो ज़्यादा हो गया। आ, आप लेके आइए ट्वेंटी टू को तो फोर एट्टी फोर होता है, ट्वेंटी टू का जो स्क्वायर होता है फोर एटी फोर होता है। अब ये बताइए फाइव, जब ये फोर एटी फोर होता है, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर आपका हो गया twenty three plus three twenty six, twenty six two ज़ा फिफ्टी टू, वो तो फाइव हंड्रेड से मतलब बहुत एक्स्ट्रा चला जाता है। तो अब सिंपल सी बात है, ये रूट से बाहर तो आने नहीं वाला, तो पक्का क्या होगा, ये प्राइम नंबर होगा। So this is our prime number. Next देखा जाए, अगला क्वेश्चन बड़े सिंपल सा बोल रहा है, बोल रहा है कि for what positive values of n two की पावर एन एन प्लस वन अगर ऐड किया जाए, एक ऐड किया जाए तो हमेशा थ्री से डिविजिबल हो। ऐसा कब हो सकता है? वैसे तो यहाँ टिक लगा हुआ है, वैसे आंसर हो सकता है ये हो, पता नहीं हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, पता नहीं कब का ये टिक लगा हुआ है। तो देखिए भाई टू की पावर है, टू की पावर हमेशा इवन आएगी, तो इवन अगर हमेशा आएगी तो थोड़ा सा सोचते हैं, कह रहे कि हर एक इवन इंटीजर पे होगा। रखो भैया एन की वैल्यू रख दिए थ्री, थ्री प्लस वन हो गई फोर, तो टू की पावर फोर कितना होता है सिक्सटीन, क्या थ्री से डिविजिबल है भैया? नहीं है, तो यहाँ ये तो यही गलत हो गया। ऑल ऑड नंबर्स, चलो ऑड रखो ज़रा, आ, ये ऑड ही रखा था ना हमने, सॉरी ऑड ही रखा था, ऑड वाला गलत हो गया, इवन वाला रख के देखो जरा, इवन रखा हमने two, two plus one three, two power three कितना होता है एट, क्या एट थ्री से डिविजिबल है? नहीं, ये भी गलत हो गया। मल्टीपल ऑफ फोर, अभी तो रखा फोर का मल्टीपल, रख लो एक बार, इच्छा मन कर रहा है तो। मल्टीपल ऑफ फोर पहले फोर ही रख लिया हमने, चलो four plus one, two power five कितना होता है थर्टी टू, क्या थ्री से डिविजिबल है? नहीं डिविजिबल है, खत्म बात, तीनों खत्म हो गए। सो यही आंसर सही था, चेक कर सकते हैं आप क्रॉस चेक। क्या इसमें से विल्सन थ्योरम कौन सी है? तो आपको पता होना चाहिए, माइनस वाली विल्सन थ्योरम थी, आपको याद होना चाहिए, इसको लेफ्ट में लेके आओगे। वैसे तो विल्सन थ्योरम ये थी फिलहाल, factorial plus one is congruent to zero modulo P, ठीक, तो ये वाली आंसर आपकी हो जाएगी। नेक्स्ट और लास्ट, इस चैप्टर का last question, any two non zero integers have, क्या दो नॉन जीरो इंटीजर अगर हैं तो वो क्या होंगे? ऑलवेज यूनिक जीसीडी आएगा, ठीक, या इनफाइनाइट नंबर ऑफ जीसीडी, ये तो गलत ही बात है ना, मोर देन वन जीसीडी, अरे जीसीडी एक से ज़्यादा आता है कभी, तो ऑलवेज यूनिक जीसीडी, ठीक है। देखिए ये वीडियो आपको यूट्यूब पर पूरी अवेलेबल है, इसके बाद की कई वीडियोज़ जो होंगी उनका छोटा-छोटा वर्जन ही आपको मिलेगा, और आपको अगर पूरा वीडियो चाहिए, पूरे उसके pdf चाहिए, उसका सॉल्यूशन चाहिए, उसके आंसर्स चाहिए, so you have to join our course which is of very very eligible and very very genuine cost, which is of okay, so and it is you very well know that two double nine one time payment है। उसके बाद आपको जैसे वीडियो बनती जाएंगी सब मिलती रहेंगी, सब मिलती रहेंगी आपके paid group पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल mathvath पर। Thank you.